सब्सक्राइब करें शिरी बुटिक को और बेल आईकन को प्रेस करें जिससे आप हमारी आने वाली हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन पासकें नमश्कार दोस्तो शिरी बुटिक में आपका स्वागत हैं दोस्तो आपके सामने एक आज मैंने एक फरेंट इस तरीके से बिचाया हुआ है इस फरेंट के बारे में सबसे पहले हमें जानकारी लेनी है कि हमें इसमें कौन-कौन से गले हम बना सकते हैं सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा यहां पे कढ़ाई वाली पट्टी है यह कढ़ाई हो रखी है फरेंट के सेंटर में हमने फरेंट कटिंग किया हुआ है सेंटर पोइंट बनाते वे इस फरेंट में हम कौन सा गला बनाए जो कि इसको फरेंट को सूट भी करे और अच्छा लगे तो यहां पर दोस्तों सबसे पहले हम गला बनाने के लिए एक सेंटर पोइंट का निसान लगा लेते हैं ऐसे एक यहां पर सेंटर पोइंट का निसान लगा लेंगे और यहां से जैसे हमें ब्रोड लेंथ रखनी होती है छेंच तो तीन इंच इदर रखेंगे और त पूरी कड़ाई जो है खतम हो जाती है जैसे यहां पर पूरी कड़ाई हमारी खतम हो जाएगी सिर्फ छोटा पीस रह जाएगा नीचे लेकिन इसको हम कैसे तियार करें ताकि हमारी कड़ाई भी बच जाए और यहां पर गला भी हम अच्छे से तियार कर पाए इसके लिए द एक निसान लगाते हैं इसी तरीके से हमें यहाँ पर जो हमने लीवी है इसमें सबसे पहले ब्रोड लेंट का निसान लगाएंगे तीन इंच और यहाँ पर लगाएंगे 3.5-4 इंच इसको आप broad थोड़ा करना चाहें तो गले को broad भी कर सकते हैं यहाँ पर हमें round save डालनी है इस तरीके से हम गोल गले वाली यहाँ पर save डाल देते हैं अब हमें यहाँ पर center point देखना है यहाँ पर कितना gap है हमारा यह वाला gap आपको नगर आ रहा है यह कितना है ये हमारा हाप इनसे भी एक पॉइंट कम है और इसकी लेंट जो होगी यहां से यहां तक टोटल साड़े तीन इंच होगी ये वाली साड़े तीन इंच होगी क्योंकि हमें यहां पे साड़े आट इंच गला रखना है तो यहां पे भी हम सेम इसी तरीके से साड़े तीन पे निसान लगाएंगे और जितना यह गैप है इतना ही गैप यहां पे रखते वे एक निसान लगाएंगे ऐसे अब हम बाहर की साइड इस तरीके से निसान लगा लेते हैं जिस पे हमें कटिंग करने होती है सबसे पहले हम तियार जो निसान होता है उस पर कटिंग करेंगे अब हमें जितना यह गैप है उतरहीं यहाँ यहाँ पर कटिंग करना है एक बार हम यहाँ पर रखके चेक करेंगे हमारा गैप कम जादा ना हो यह गैप दोस्तों बिल्कुल ठीक है अब हम बाहर की साइड यहाँ पर कटिंग कर लेते हैं गले की कटिंग हमने यहाँ पर कम्पलीट कर ली है अब हमें यहाँ पर इसको पेस्ट करना है कपड़े के उपर इस तरीके से दोस्तों हमने यहाँ पर इस गला पना पेस्ट कर लिया है जो कि यहाँ पर बीच का सेंटर का गैप होता है बिल्कुल फिक्स आएगा यहाँ पर कम जादा नहीं आएगा और इस तरीके का गला जब हम बनाते हैं तो यहाँ पर हमारा जो वर्क होता है वो प्रोपर अच्छी तरीके से बच जाता है इतना अगर हम टोटल यहाँ से राउंड सेव कटिंग करेंगे तो सारा वर्क हमारा खतम हो जाएगा लेकिन हमने इस हिसाब से कटिंग करने होती है जिसमें हमारा प्रोपर वर्क भी अच्छे से रह जाए डिजाइन भी अच्छे से रह जाए और गला भी हमारा बहुत सुंदर् एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देते हैं सिलाई के साथ साथ सेम इसी तरीके से दूसरी साइड से भी फोल्ड कर लेते हैं इस तरीके से दोस्ता हमने तीनों साइड से यहां पर तयार कर लिया है कपड़ा फोल्ड करते हुए और यहां पर सेंटर पॉइंट हमने बना लिया है अब हमें यहां पर फ्रेंट रखना है इस तरीके से सीधी साइड नीचे की साइड ऐसे रखते हैं और यहां पर सेंटर प हमारा बिल्कुल भी फर्क नहीं आना चाहिए इस चीजिक आपको यहां पर ध्यान रखना है अगर यहां पर फर्क आता है तो हमारी कड़ाई कट जाएगी अब हम बुकरम के साथ साथ सिला ही लगाएगी और यहां पर भी तुम इस त्री के से स्लाई लगाएगी अब हम सीबुमा टेवे जैसे हमने दोस्तों यहां पर गला अपना जोइंट कर लिया है हमें यहां पर चेक करना है कि हमारी कड़ाई सिलाई के बीकि में तो नहीं दबी तो यहां पर बिल्कुल ठीक है इस साइड में दूसरी साइड चेक करेंगे तो यहां पर भी ठीक है अब हम इसको असानी से कटिंग कर शकते हैं एक पैर का मार्जन रखते वे यहां पर इस तरीके से कट कर लेते हैं यहां पर सेंटर में कट करेंगे और जो नोक होती है दोनों कोनों पर इस तरीके से कट करेंगे जो गोलाई होती है गोलाई में हम यहां पर ऐसे कट लगाते हैं अब हमें नोक निकालते वे यहां पर इस तरीके से कले को पलट लेना है कैंची की मदद से यहां पर नोक निकाल लेंगे गला फोल्ड करने के पाद दोस्तों रोम साइड जो होगी उल्टी साइड हमारी इस तरीके से निजर आएगी फिनिसिंग के साथ में और सीधी साइड हमारी यहां पर इस तरीके से आएगी बहुत ही प्यारी सी सेव हमने यहां पर बनाते वेए यह गले को कंप्लेट किया है और जैसे आप देख पारे रोग कोई भी हिस्सा यहां का अंदर की साइड का कट का हमने कड़ाई वाला नहीं कटने दिया है फिनिसिंग के साथ में हमने यहां पर इगला पलट लिया है उपर की गोलाई भी प्रोपर होगी और जो हमारी कड़ाई है यहां पर कड़ाई भी हमारी बहुत अच्छे से पूरी आ जाएगी अब हम जो निचे वाला बीच वाला प्लेंग पीस होता है इसमें कोई भी यहाँ पर बटन लगा देंगे जो की हमारे कपड़े से मैच करेंगे इस तरीके से निचे की साइट दोस्तों हमने यहाँ पर बटन भी कम्पलिट कर दिये हैं जो कि कड़ाई से मैच कर रहे हैं और बहुत दी सुन्दर शामने या पर आज आपको आइडिया दिया है इस तरीके के गले बराने का दोस्तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कोमेंट करके हमें जरूर बताएं और इस वीडियो को सेर्वे लाइक जरूर करें धन्यवाद दोस्तो